हेलो फ्रेंड्स वेलकम टु इंडेन स्टडी इंडेन स्टडी पर आपका स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए ग्रामिल परिवेज का इंडे इंपोटेंट टेस्ट लेकर के आया हूं जो कि आपके आने वाले एक्जाम यूपी लेकपाल के लिए बेहद इंपोटेंट हैं तो वीडियो को एंटलेक जोट देखिएगा क्योंकि लाश्ट वे मैं आपसे एक कोसंस भी पूछूंगा और उसका अंजरा आपके सामने साथ ही साथ इस वीडियो की पीडियो डिस्क्रिप्शन में टेलिग्राम चैले का हुआ आप प्राप्ट कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों करते और देख लेते हैं पहला कोसंस दोस्तों आपके सामने हैs gsy का यह एक यूजना इसका फुल फॉर्म क्या है यह आप से पूछा है तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा सुन जैनती ग्राम सुराजगार योजना तीसरा आप्सेंस य harvest यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सरक्रेक्ट हो जाएगा पतियों की सरसराथ खडठाथ में धौरणी का इस्तर कितना DC होता है यह आप से पूछाए जल्ली से बताईए कितना decibel होता है तो सही आंसर हो जाएगा सर 10 decibel कितना 10 decibel 14 options यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर correct होगा क्योंकि बहुत ही कम होता है सै कारेता छेतर में भारत का सबसे बड़ा और बड़ा कार खाना इस्तित है कहाँ पर तो यह फूलपूर में हो स्थित है जो कि उत्तर परदेश में पहला ही options correct है बसरा किस पक्षी के हृत्तंब पर जाती है बड़ی है questions जल्दी बताएं तो आपका सही आंसर क्या होगा बसरा किस पक्षी की हम पर जाती है तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सर कभूतर की किसकी कभूतर की है तीसरा ओफसन से यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर करेक्ट होगा नेक्स्ट कोशन से स्टार्ड गरने से पहले मैं आपको बता दूँ दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं उत्तर व्रदेस लेकपल के बेस्ट वुक के बारे में जो की पचक्सु परकासन की है यह बेस्ट वुक क्यों है वो अभी हाली मैं आपको बता देता हूँ आप सबी लोग जानते हैं ग्राम समाच एक ऐसा टॉपिक है जो केवल लेकपल में ही पूछा जाता है तो इसलिए आपको इसकी प्रॉपर और अच्छे से तयारी करने के लिए यह बुक आप लोग के लिए बहुत ही जादा हेलफुल होगी है ना और बैस्ट वुक क्यूं है वो मैं आपको बताता हूँ क्योंकि इस वुक को पुराने पेपर को यानि कि जो पुराना पेपर जो प्रिवेस एर में हो चुके हैं उसको दियान में रखकर के यह तैयर की गई है दो solve paper आपको मिल जाएंगे जिससे आपको ये पता चलेगा खुद कि ये book में जो material आपको या जो content आपको provide करवा जाए रहा है actual में आप लोग के लिए useful है या नहीं तो उससे आपको ये पता चल जाएगा ग्यारा सो जादा जो आपके questions आ चुके हैं पिछली परिक्छाओं में वो questions इसमें समाये थे हैं और gram समाज के जितने भी topic हैं वो बिल्कुल theory wise अच्छे से इसमें समाज जो हैं वो बताए गए हैं ये इसका index है बाकि मैं आपको बताता हूँ index के बाद अगर आप first chapter पे आएंगे तो देखो सारी चीज जो है वो बिल्कुल descriptive way में आपको समझाई गई हैं जिससे आप जो है वो बहुत अच्छे से अपने gram समाज की तैयारी कर सकते हैं ठीक है जो कि ये लेकपाल के लिए useful होगा जब आप ये तैयारी कर लें तो आपको practice set की भी आवा सकता होगी तो चक्सू publication है आप लोग लिए practice set भी आप लोग को provide करवाता है जिसमें 25 practice set और दो salt paper आपको मिल जाएंगे और कहीं अगर आप लेकपाल की पूरी तैयारी करना चाहते हैं तो आपको ये guide book जो है purchase करना पड़ेगी ठीक है तो आप proper जो है वो लेकपाल की तैयारी कर पाएंगी ध्यान लगिएगा किसी भी offline store से आप purchase कर सकते हो कहीं भी कोई भी दिक्कत रही है problem हो रही है description link है तो check out कीजिएगा वहाँ से भी आप purchase कर सकते है Amazon flip card जो भी आपको ठीक लगे जो आप लोग के लिए suitable हो next question से आपके जीवन रक्षक अतवा बचाओ सिचाई इंगित करती है क्या तो सही आंसरो जगा किरांतिक संबरद्य अवस्ता पर सिचाई को इंगित करती है चौता options correct राश्टी ये बन नीती के अनुसार देश के कुल बोगोलिक 6 तरफल के कितने परसेंट भाग पर बन होना चाहिए 33% है तो एक वटे तीन भाग पर चौता options correct सुरहताल पक्षी वेयार इस्तेत है कहाँ पर तो सही आंसरो जगा बलिया में एला options correct निमले के तमेंसे कौन सा ब्रक्षी ये सबजी है कौन सा ब्रक्ष सबजी के रूप में यूज़ किया जाता है करीपत्ता तीसरो options ये आपर आपका बलिकुल correct हो जाएगा पुरुष साक्षर्ता में राष्टी ये इस तरपर उत्तर प्रदेश का कौन सा इस्थान है बढ़िया कोशन जल्दी बताएगा तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा सर option number C 29 बा तीसरो options correct गन्ये की अड़िसाली फसल पकने के लिए कितना समय लेती है देड़ वर्स का समय लेती है ये दूसरो options correct उत्तर प्रदेश की पहली जनसंकिया नीति किस वर्स में गोशित की गई थी जल्दी बताओ सही आंसरो जगा 11 जुलाई 2011 में तीसरो options बिलगूल correct मक्का, आलू, गन्ना, पेड़ी, गेहूं की गेहनता है कितनी सही आंसरो जगा 200 परसेंट, चुवाता options correct राम कता संगराले कहां पर इस्तित है तो ये अयोध्या में इस्तित है, चुवाता options बिलगूल correct उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला सूर्मा उत्ध्यों के लिए पर सिद्ध्य वरेली, पहला options correct निमले के तमेसे कौन जरीफ से सम्मद्ध नहीं है सोध, जरीफ से सम्मद्ध नहीं है, दूसरा options correct किस भूमा पी यंद्र का आकार चिम्टे जैसा होता है, जल्दी बताओ प्रकार का, पहला options correct मांचित्र को गटाने और बढ़ाने के लिए किस यंद्र का प्रियोग किया जाता है, बढ़िया कोशन पेंटोग्राफ का प्रियोग किया जाता है, प्यारे दोस्तों, दूसरा options correct तुला सिंता रोग किस फसल का रोग है, जल्दी बताओ तो ये मक्का फसल का रोग है, चोहता options correct देश का पांचमा मेमोरी लेव कहां इस्तापित किया गया ये लखनाओ में इस्तापित किया गया, चोहता options correct उत्तर प्रदेश खनिज विकास निगम के इस्तापना किस वर्स की गई थी तो सही आंसर हो जाएगा आपका 1974 में तीसरा options यहाँ पर आपका बिलकुल correct हो जाएगा निमले के तम ऐसे कौन सा युकम सही सुमेलित है बुकसा जंजाती उत्तर प्रदेश के बिजनोर जिले में पाई जाती है, ये सही सुमेलित है दूसरा options यहाँ पर आपका बिलकुल correct हो जाएगा ताज अंतराश्ती हवाई अद्धा कहां पर रिस्ते थे ताज अंतराश्ती हवाई अद्धा कहां पर रिस्ते थे तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा option number B, greater anodam है, ठीक है, कहां पर है sir? किस अनुच्छेद, किस अनुच्छेद में ग्राम पंच्याद के गटन का प्रापदान है, बढ़िया question, तो आपका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा sir? article 40, तीसरा options correct, 84 निरत किस जन्पत का प्रमुक लोक निरत है, जल्दी बताओ, तो यह जोनपुर का है, पहला options correct, और last questions, यह कि एकड़ में कितने बरगज होते हैं, तो इस questions का अंसर आप मुझे comment box में बताएंगे, तो दोस्तों यह थे आपके 25 ग्रांगल परिवेस के important questions, जो कि आपके आने वाले exams के लिए important है, वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, तो प्लीज दोस्तों वीडियो को like और share जरू कर दीजिएगा, मिलते हैं फिर next, last one, next session में, जय हिंद, जय भारत कर दिर ए मसलिए के लिए बताएंगे, ज़्या कर दोस्तों अच्छी लगी निय में, जच्छी ले दोस्तों प्लीजियो खब कर दो हू 75-05-05-A zधे नहaja हू.